हेलो फ्रेंज, कैसे हो आप सब? उमीद करती हूँ, आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्री सिवाय नमस्तु दोस्तों, आज मैं बहुत ही तेश्टी और एक यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ, ये रेसिपी बनाना बहुत ही असान है, इसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे तो सबसे पहले दोस्तों, आज मैं चिप्स की रेसिपी लेके आई हूँ, जो आप लोग के साथ सेर करने जा रही हूँ, ये रेसिपी बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल तरीके से हम घर पे बनाके तयार कर लेते हैं, इसे बनाने के लिए हमने चार आलू लिया है, आलू यहाँ पे आपको बिल्कुल पतले पतले स्लाइस कट करके दिखा दिया, यहाँ पे हमने बहुत सारे चिप्स तयार कर लिये, बिल्कुल पतले एकदम मार्केट जैसा बन के तयार होगा, कोई कमी नहीं होगी, मार्केट से भी बेहतर होगा, हमारा जहां तक उमीद है, तो दोस्तों इस चिप्स को काटने के बाद मैंने तुरत बिना कोई देरी किये हुए, हमने इसे चार से पांच पानी से धो लिया है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो यह आलू सारे काले पर जाएंगे, फिर हम अच्छे चिप्स घर पे नहीं बना पाएंगे, तो इसे अच्छे से दोने के बाद हमने क्या के एक जाली दार बरतन ले लिया, और उसमें सारे चिप्स को जितने मैंने आलू कट करके रखा था, उसे निकाल दिया है, ताकि इसका जो पानी है, वो अच्छे तरीके से निकल जाए, पानी निकलने के बाद दोस्तों हमने यहां क्या किया है, एक सूती के कपड़े को पंखे के नीचे बिछा दिया है बिछाने के बाद यानि फैला दिया है उसके उपर एक एक चिप्स करके पूरे अच्छे तरिके से आदे गंटे के लिए फैला देंगे जादा देर के लिए नहीं फैलाना है तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ एकदम से मार्केट जैसा सेब समने यहाँ पर एक एक चिप्स का दे रखा है तो यह देखे आदे गणते के बाद हम यहाँ पर सारे चिप्स को अच्छे से उठा लेंगे ज्यादा टाइम नहीं लगाना है बिल्कुल 10 से 15 मिट में यह चिप्स बनके रेडी हो जाएगा जो आपका टाइम लगेगा बस पंखे के नीचे टाइम लगेगा यकीन मानिए जब चाहें जिस टाइम चाहें आप अपने बच्चे का 20 घर पे पूरा कर सकते हैं मार्केट से हम बहुत 20-30-40 रुपए देदे के थोड़ा सा चिप्स उठा के लाते हैं यह देखिए दोस्तों चार आलू का चिप्स हैं हमने ज्यादा आलू भी नहीं कट किया है जहन इतने सारे चिप्स हमने यहां पर तयार कर लिया तो आप चलिए सारे चिप्स को इखठा करने के बाद यहां पर उसी कपड़े से हलके हलके से हम पोच लेंगे यह देखिए पोचने के बाद हम आपको दिखा देते हैं बिल्कुल राई यह नि सूखा हो गया है एक गम से अब चलिए दोस्तों आपको गैस के तरफ ले चलते हैं गैस के तरफ ले जाने के बाद हमने गैस को ऑन किया ऑन करने के बाद उसमें हमने रिफाइन ओयल का यूज तो आप देखिए एकदम से खिला खिला सा ऐसा लग रहा है कि दूप में जैसे उबाल के हम चिप्स उखाते हैं उस तरीके से बिना उबाले हुए बिना दूप में सुखाए हुए हम इस तरीके से चिप्स बना के त्यार किये हैं यहां पर हमने ना कोई उबाल किया है ना पहली बार आए हैं वह मेरे चैनल को सिस्क्राइब और लाइक जरूर कर लें तो इस तरीके से हम सारे चिप्स को चान के रेडी कर लिया है अब इसमें देखी मैं क्या दिखाते हूं यहां पर मैंने काला नमक डाला है बिल्कुल थोड़ा सा काला नमक डालने के बाद अब हम लाल मिर्ची का पॉडर डाल लेंगे यह आपके पास मोटे कुटी हुई है तो वो डाल लीजिएगा अब साड़े चिप्स को यानि मसाला को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद एकदम से मार्केट जैसा चिप्स हम घर पे तयार कर लिए यह चिप्स हम आपके करारी एकदम से मार्केट जैसा तो वीडियो कैसी लगी इए कमेंट खर ज़रू बताईएगा मिलते हैं अब सी नेग्स टॉलग में तब तक दिने बिच केर और बाबाय दोस्तों आप से फ्रिम रहेंगे एक बैए है नहीर सिपी कर दान तक देने आप बाबाय दोस्तों आ